गुद मॉनिंग स्टुडेंट्स आज हम अतनी मैट की क्लास में करेंगे भार का मापन हम भार का मापन ही कर रहे थे न तो हमने कुछ कर लिया थे यानि जोड और घटा कर लिया थे आज फिर से हम घटा के कुछ सवाल करेंगे बाकी आप देखिए जहान से ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ठीक है स्टुडेंट्स यह देखिए स्टुडेंट्स आज हम घटा करेंगे पहले भी किया है हमने लेकिन आज एक बार फिर से देख लिजिए यह देखो 5 में से 5 को घटा करेंगे दोनों क्या है गाएगा जीरो आठ में से तीन को घटाएंगे तो क्या बचेगा घटा करनी आती है सबी बच्चों को तो इहां पर बचेगा 5 दो में से एक घटाएंगे तो बचेगा 1 ठीक है किलो ग्राम और ग्राम का हमने देखा था सैंटी मीटर और मीटर रखा भी देखा था इसके पीछे किलो ग्राम दिया गया तो हमने किलो ग्राम साथ जरूर लगाना है 150 किलो ग्राम आ गया ठीक है इसी तरह से यह देखेंगे 5 में से 5 0 यह है पांच बढ़ा है, चार छोटा है, तो इसमें हम क्या गरेंगे, हांसी ले लेंगे, यहां से यहां ली चोदा, यहां से एक हांसी ली, यहां पे क्या बन गया, चोदा, ठीक है, चोदा में से पांच घटाएंगे, हम क्या बचेगा हमारे पास, नो, क्या बचेगा, नो, घटा पर दोड़के गठा सकते हैं और उंगलियों पर भी कर सकते हो जैसा कि मैंने आपको पहले सिखाया ठीक अब हमारे पास क्या बचा एक एक में से क्या एक में से एक तो क्या बचेगा जीरो तो हमारे पास क्या आया क्या आपको समझाया होगा स्टूड एक और देख लीजीए यह यह तो यहां से अमने यहां आसी ले ली है यहां पे बारा बन गया थीग है बारा में से शे गटाएंगे छे बचेगा, यहां रहा गया तीन, तीन में से पांच नहीं जा जकता है, इसलिए यहां से फिर हमने हासी ली, तीन में से पांच, मतलब तीन से यहां हासी ली तो बन गया तेरा, तेरा में से पांच गये तो हमारे पास बचेगा आठ, क्या बचेगा हमारे पास आठ, यहां एक में से एक गया जीरो तो यह घटा करने के बाद जो हमारे पास आया यह बचा हमारे पास 86 ग्राम यह था स्टुडेंट्स हमारे भार के मापन का जो बचा हुआ काम था हमने आज उसको कम्प्लीट कर लिया हमारे ही लेशन कम्प्लीट हो गया बाकी की प्रैक्टिस आप खुद करेंगी और अपनी नोट बुक पे भी करेंगे और मैथ की बुक में भी करेंगे थैंक प्रचुट करेंगे बुक्ता हाँ और मैं हमारे खुक्ता हाँ एंपनी विप्राइब बूम आपना आप्राइब जिल स्टारा टाइब जिल स्टारा गारे ही खुड़ाई कि तर जिल सब्सारा टारी जिल खुट इल इल